यह वीडियो केवल शैक्षणिक उद्देश्यों के लिए बनाया गया है। यदि इस वीडियो में किसी प्रकार की कोई गलती होती है या किसी को भी ठेस पहुंचती है तो उसके लिए हम क्षमा प्रार्थी हैं।
नमस्कार दोस्तों, मैं विजयपाल एक बार फिर से स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने channel simple maths for you में। और दोस्तों, जैसा कि आप सभी को पता है कि ये चैनल जो है हमने बनाया है mathematics की नॉलेज को आप सभी तक पहुंचाने के लिए, और आप सभी के प्यार भरे सहयोग से हम अपने इस उद्देश्य में कामयाब भी हुए हैं। दोस्तों, आज का जो वीडियो है वो आधारित है कोऑर्डिनेट जो वीडियो सीरीज चल रही है उसके ऊपर। कोऑर्डिनेट यानी कि द्विविम निर्देशांक ज्यामिति के हमने आठ लेसन देख लिए थे, आठ वीडियो हमने देख लिए थे। आज का हमारा जो वीडियो है, आज का हमारा जो लेसन है वो है लेसन नंबर नाइन। कोऑर्डिनेट क्या होती है, कैसे इसकी शुरुआत होती है, इस सब के बारे में हमने पढ़ा था पिछले वीडियोस में। यदि आपने हमारे पिछले वीडियोस नहीं देखे हैं तो आप पहले वो वीडियोस देख लीजिए ताकि आपको कोऑर्डिनेट का जो बेसिक नॉलेज है वो मिल जाए। यदि आप डायरेक्ट ही इस वीडियो को इसके टॉपिक के हिसाब से देखते हैं तो भी आपको बिल्कुल आराम से समझ में आएगा। वीडियो शुरू करने से पहले मैं रिक्वेस्ट करूंगा आप सभी से कि आप इस वीडियो को लास्ट तक देखिए, फुल आवाज़ में देखिए, ताकि आपको वीडियो पूरा समझ में आए, पूरा जो भी मैंने समझाने का प्रयास किया पूरा आपको समझ में आए। तो चलिए फटाफट से शुरू कर रहे हैं। हम जो पढ़ रहे हैं उसका नाम है coordinate geometry. बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है mathematics का, निर्देशांक ज्यामिति जिसे हम कहते हैं। इसमें टू डी और थ्री डी दोनों ही हम पढ़ेंगे, साथ साथ हम इसको ले रहे हैं। अब आज का जो हमारा टॉपिक है वो हम टॉपिक लेते हैं केंद्र, केंद्र से। देखिए, पिछले जो वीडियो हमने पढ़ा था, पिछले वीडियो में हमने केंद्रक को समझा था, ठीक है, केंद्रक को समझा था। इंग्लिश में इसे बोलते हैं सेंट्रोइड। क्या बोलते हैं? सेंट्रोइड। ये हमने पढ़ा था, इसे हमने समझा था और इसके जो निर्देशांक है वो भी निकालने हमने देखे थे। तो केंद्रक को मैं एक बार थोड़ा सा रिपीट कर देता हूँ। केंद्रक क्या होता है कि कोई भी जब त्रिभुज होता है, ये मान लो कोई भी त्रिभुज है, इस त्रिभुज के निर्देशांक हैं ए बी सी, ठीक है। इस त्रिभुज के अंदर हम माध्यिका खींचेंगे, मतलब किसी भी शीर्ष को उसके सामने की भुजा के मध्य बिंदु से जब हम मिलाएंगे तो ये जो मिलाने वाली रेखा होगी ये हमारी माध्यिका कहलाएगी। इसी प्रकार से जब हम तीनों शीर्षों से तीनों माध्यिकाएं खींचेंगे तो इन माध्यिकाओं का ये जो पॉइंट आएगा, संगमन बिंदु या तीनों माध्यिकाएं जहाँ पे मिलती है, उसको हम क्या बोलेंगे? जी, यानी कि केंद्रक। तो ये केंद्रक हमने पढ़ा था, इसको केंद्रक बोलते हैं और इस केंद्रक के निर्देशांक हमने ज्ञात किए थे। अब आज का जो हमारा टॉपिक है ये इसी तरह से केंद्र पे ही आधारित है। जैसे ये भी एक तरह का केंद्र था जहाँ पे तीनों भुजाएं जो है वो मिलती हैं, तीनों माध्यिकाएं जो है मिलती हैं, इसको हम केंद्रक बोलते हैं। ये हमने पढ़ लिया था। आज हम चार और अन्य प्रकार के जो केंद्र हैं उनके बारे में पढ़ेंगे, यानी कि आज हम चार और केंद्र के बारे में पढ़ेंगे। क्या है वो चारों? सबसे पहले मैं उनका नाम आपको बता देता हूँ।
पहला जो हम पढ़ेंगे वो है अन्तःकेंद्र। क्या है अन्तःकेंद्र, ये क्या होते हैं और इनके कोऑर्डिनेट्स क्या होंगे वो उनके बारे में हम वीडियो में देखेंगे। आज के वीडियो में सिर्फ हम ये चारों केंद्रों के बारे में पढ़ेंगे और नेक्स्ट वीडियो में हम उनके जो कोऑर्डिनेट हैं वो कैसे निकालते हैं, कैसे ज्ञात करते हैं, उनके बारे में पढ़ेंगे। पहला है अन्तःकेंद्र, इंग्लिश में इसे बोलते हैं हम incentre. क्या बोलते हैं? incentre, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। दूसरा जो है वो है परिकेंद्र। दूसरा जो है वो क्या है? परिकेंद्र। इसे हम इंग्लिश में बोलते हैं circumcentre. इसे हम क्या बोलते हैं? circumcentre, ठीक है। तीसरा जो केंद्र हम पढ़ने वाले हैं वो है बहिष्केंद्र। बहिश्केंद्र, और इंग्लिश में इसे हम बोलते हैं Excentre, ठीक है। और चौथा जो केंद्र यानी जो बिंदु हम पढ़ने वाले हैं वो है लम्ब्केंद्र, या इंग्लिश में हम इसे बोलते हैं orthocentre, ठीक है। तो ये चारों केंद्र क्या होते हैं त्रिभुज में, किस प्रकार से होते हैं, निर्देशांक ज्यामिति में कैसे उनको समझते हैं, ये हम आज की वीडियो में देखेंगे। इनके कोऑर्डिनेट निकालने हम नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे, क्योंकि इन्हीं चारों को समझने में ही वीडियो का जो टाइम है वो लगभग पूरा हो जाएगा और ज़्यादा लंबा वीडियो मैं नहीं करना चाहता। अलग अलग टॉपिक वाइज आप इनको जब पढ़ोगे तो नेक्स्ट वीडियो में इनको एक एक को लेकर इनके केंद्र हमें देखने पड़ेंगे। तो सबसे पहले क्या होते हैं ये समझना हमारे आज के वीडियो का मुख्य उद्देश्य है। तो वीडियो को लास्ट तक ध्यान से देखिएगा, आपको जरूर समझ में आएगा। सबसे पहले मैं थोड़ा इसके बारे में बताऊँगा। देखिए ये चारों एक तरह के केंद्र हैं, ठीक है, इसीलिए सबके पीछे centre आ रहा है, incentre, circumcentre, excentre और orthocentre, यानी पीछे का तो सेम है, आगे इन, सरकम, एक्स और ऑर्थो, इन चारों से ही जो है वो बात है। सबसे पहले हम देखते हैं अन्तःकेंद्र। सबसे पहला जो हम देखते हैं वो क्या है, देखते हैं हम अन्तःकेंद्र, यानी कि incentre. अब देखिए अन्तःकेंद्र क्या होता है, आप इसको ध्यान से समझना। अन्तःकेंद्र का मतलब आप समझ सकते हो कि ये केंद्र कहाँ होगा, अंदर होगा। ये केंद्र जो त्रिभुज है उसके क्या होगा, अंदर होगा, ठीक है। अंदर कैसे होगा समझने के लिए हम बनाते हैं एक त्रिभुज। सपोज ये मैंने बनाया एक त्रिभुज, ठीक है, नाम दे दिया इसको ए, बी और सी। अब देखिए अन्तःकेंद्र को आप यूं लिख सकते हो, आप इसको समझ सकते हो अंतर्गत वृत्त का केंद्र, अंतर्गत वृत्त का केंद्र। आप अन्तःकेंद्र को यूं भी याद रख सकते हो कि अंतर्गत वृत्त का केंद्र। अंतर्गत वृत्त क्या होता है, जैसे ये त्रिभुज है, हम एक ऐसा त्रिभुज, ऐसा वृत्त बनाए, हम एक ऐसा वृत्त बनाए जिसकी जो परिधि है इन त्रिभुज की तीनों भुजाओं को अंदर से स्पर्श करे इस तरह से। तो ये जो वृत्त बनेगा, इस वृत्त का जो केंद्र होगा वही हमारा क्या कहलाएगा, अन्तःकेंद्र कहलाएगा, ठीक है। इस तरह से आप इसको याद रख सकते हो एक तरह, एक प्रकार से। अन्तःकेंद्र, incentre क्या होता है, अंतर्गत वृत्त का केंद्र, यानी कोई त्रिभुज है उस त्रिभुज के अंतर्गत हमने एक अंतर्वृत्त खींचा। अंतर्वृत्त क्या होगा, ऐसा वृत्त जिसकी जो परिधि है, इस वृत्त की जो चारों तरफ की जो परिधि है वो त्रिभुज की तीनों भुजाओं को क्या करे, स्पर्श करे। तो इस तरह का जो वृत्त है वो हमारा क्या, क्या कराएगा, अंतर्गत वृत्त या अंतर्वृत्त। उस अंतर्वृत्त का जो केंद्र होगा वही हमारा क्या कहलाएगा, incentre.
ये इसको आई से डिनोट करते हैं, ठीक है। ये तो होगी एक बात। अब इसको हम ज्ञात कैसे करेंगे? आपने पहले देखा होगा कि अंतर्गत वृत्त को हम कैसे ज्ञात करते थे। तो अंतर्गत वृत्त को ज्ञात करने के लिए हम क्या करते हैं, जो त्रिभुज हमने लिया है, सपोज ये त्रिभुज हमने लिया है ए बी सी, ठीक है, एक ही बात है, आप इसको ऐसे समझो चाहे ऐसे समझो। ये त्रिभुज हमने लिया है ए बी सी, इसके अंदर तीन कोण हैं, एक है कोण ए, एक है कोण बी और एक है कोण सी, ठीक है। ये तीनों कोण हमने लिए हैं ए बी सी। ये जो कोण है, इस कोण का आप खींचो अर्धक। क्या खींचो? अर्धक। अर्धक का मतलब होता है इस कोण को दो भुज बराबर भागों में बांटने वाली रेखा, यानी हमने क्या किया, कोणों का अर्धक खींचा। क्या खींचा? कोणों का अर्धक। अर्धक को हम क्या बोल सकते हैं? बाइसेक्टर बोल सकते हैं इंग्लिश में। आपको कोणों का बाइसेक्टर ड्रॉ करना है। तो इस कोण ए का हमने अर्धक खींचा, इसी प्रकार से कोण बी का हमने अर्धक खींचा, तो जो अर्धकों से जो पॉइंट मिलकर बनेगा, कोण सी का जो अर्धक होगा, इन अर्धकों से जो पॉइंट मिलकर बनेगा वही हमारा क्या कहलाएगा, आई, यानी कि incentre. कैसे? जब आप अंतर्गत वृत्त की रचना करते थे छोटी क्लासों में, तो आपने ध्यान दिया होगा कि यहाँ से आप पहले दोनों कोणों का अर्धक निकाला, फिर इसको केंद्र मानते हुए आपने यहाँ तक जो रेडियस मानते हुए और इस तरह से जब आप वृत्त खींचोगे तो वो बिल्कुल इनको तीनों को अंदर से क्या करेगा, स्पर्श करेगा, ठीक है। तो ये हमारा क्या हो गया, antah kendra. यानी antah kendra की परिभाषा आप दे सकते हो कि त्रिभुज के अंतर्गत वृत्त का जो केंद्र होता है वो antah kendra कहलाता है, या त्रिभुज के जो कोण हैं उनके कोणों का अर्धकों का मिलान बिंदु आप लिख सकते हो। त्रिभुज के कोणों के अर्धकों का मिलान बिंदु क्या कहलाता है आपका, incentre या antah kendra कहलाता है, ठीक है। यहाँ पर मैं सही भाषा में लिख देता हूँ, यानी कि कोणों के अर्धकों का मिलान बिंदु, कोणों के अर्धकों का मिलान बिंदु क्या कहलाता है, antah kendra कहलाता है, ठीक है। ये यहाँ पर राइटिंग थोड़ी सी मैं जल्दबाजी में लिख रहा हूँ इसलिए ऐसी आ रही है। तो antah kendra आपको समझना, antah kendra क्या होता है, त्रिभुज के अंदर का वह केंद्र। त्रिभुज के अंदर यदि हम एक वृत्त माने अंतर्वृत्त, तो उसका जो केंद्र होगा वो क्या कहलाएगा, antah kendra. कैसे इसे प्राप्त करते हैं, त्रिभुज के तीनों कोणों को या किन्हीं भी दो कोणों का आप अर्धक निकालो, उनके अर्धक जिस बिंदु पर मिलेंगे वही मिलान बिंदु क्या कहलाएगा आपका, अंतः केंद्र कहलाएगा। क्योंकि इस अंतः केंद्र को यदि त्रिभुज की किसी भी भुजा तक प्रकार खोल के या रेडियस मानते हुए वृत्त बनाएंगे तो वह क्या कहलाएगा, antah kendra कहलाएगा। तो ये हो गया हमारा antah kendra, ठीक है। तो antah kendra हो गया त्रिभुज के अंतर्गत वृत्त का केंद्र, ठीक है। अब चलते हैं हम हमारे नेक्स्ट की तरफ। अब देखिए पहला जो था antah kendra, उसी से मिलता जुलता हमारा क्या है, दूसरा। पहला अगर आपको अच्छी तरह समझ में आ गया तो दूसरा भी आपको बिल्कुल आराम से समझ में आ जाएगा। दूसरा है परिकेंद्र। क्या है, परिकेंद्र, यानी कि circumcentre.
अब देखिए सरकम का मतलब क्या होता है, चारों तरफ, और परि का मतलब भी क्या होता है, चारों तरफ। यानी जो अंत केंद्र था वो अंदर के वृत्त का केंद्र था। इसी प्रकार जो परिकेंद्र होता है वो परि यानी चारों तरफ के वृत्त का केंद्र होता है। सपोज ये एक त्रिभुज है और एक वृत्त हमने ऐसा खींचा जो त्रिभुज के तीनों शीर्षों से होकर जाता है, यानी त्रिभुज की परिधि क्या है, तीनों के शीर्षों से होकर जाती है। इस तरह का वृत्त हमने खींचा। इस वृत्त को आपको ध्यान होता है, इस वृत्त को क्या कहा जाता है, इस वृत्त को परिगत वृत्त कहा जाता है। क्या कहा जाता है, परिगत वृत्त, या इसको शॉर्ट में परिवृत्त भी कहते हैं, सरकम सर्किल। छोटी क्लास में आपने पढ़ रखा होगा, इसको हम क्या बोलते हैं, सरकम सर्किल बोलते हैं। सरकम सर्किल मतलब चारों तरफ जो का जो सर्किल है, त्रिभुज के चारों तरफ जो सर्किल होता है उसे हम क्या बोलते हैं, सरकम सर्किल। तो ये जो सरकम सर्किल है, इस सरकम सर्किल का जो केंद्र होगा ये वही हमारा क्या कहलाएगा, परिकेंद्र कहलाएगा, यानी Circumcentre कहलाएगा। ठीक है, इस तरह से आप इसको ध्यान रख सकते हो। अब जैसे कोणों के अर्धकों से अंतःकेंद्र प्राप्त किया था, उसी प्रकार अगर आपको परिकेंद्र प्राप्त करना है तो आप क्या करोगे, तो आप ये सपोज ए बी सी एक त्रिभुज है, वहां पर हमने क्या किया था, कोणों का अर्ध, कोणों का अर्धक खींचा था। तो जब कोणों का अर्धक खींचेंगे तो वो अंतःकेंद्र आएगा। यहाँ पर हमें भुजाओं का अर्धक खींचना है। क्या खींचना है, भुजाओं का अर्धक। यहाँ पर हमें लेना है भुजाओं का अर्धक। तो भुजाओं का अर्धक क्या होगा, सपोज ये भुजा है, हम इसका लंब समद्विभाजक करेंगे। लंब समद्विभाजक जब हम करेंगे तो वो इसको बिल्कुल इस तरह से काटती हुई रेखा आएगी। लंब समद्विभाजक होता है किसी भी रेखा का लंब बनाते हुए जब दो बराबर भागों में किसी रेखा को बांटते हैं तो वो उसका लंब समद्विभाजक कहलाता है। तो ये हो गया इसका। इसी प्रकार इस भुजा का अगर हम लेंगे तो वो आएगा ऐसा, और इसी प्रकार अगर इस भुजा का लेंगे तो वो भी आएगा इस तरह से ऐसा। तो ये जो लंब समद्विभाजक है वो तीनों एक ही बिंदु पर कटेंगे, उस बिंदु को हम क्या बोलेंगे, परिकेंद्र बोलेंगे। तो ये जो होगा ये भी हो गया परिकेंद्र। आप इसको आई से डिनोट कर सकते हो, कई किताबों में सी से डिनोट किया हुआ है Circumcentre, तो कई किताबों में आई से भी किया हुआ है, तो आप आई से कर दो चाहे सी से कर दो, एक ही बात है। ठीक है, तो परिगत वृत्त क्या हो गया, त्रिभुज की भुजाओं के अर्धकों का संगम बिंदु, त्रिभुज के भुजाओं के अर्धक की जगह हम यहाँ पे लंब समद्विभाजक बोलेंगे। क्या बोलेंगे, लंब समद्विभाजक, क्योंकि समद्विभाजक तो होना ही चाहिए और वो लंब समद्विभाजक होना चाहिए। लंब समद्विभाजक के मिलान बिंदु, के मिलान बिंदु को क्या बोलते हैं, परिकेंद्र बोलते हैं। आई बात समझ में एक बार फिर से बताता हूँ। ये त्रिभुज है, त्रिभुज के चारों तरफ यदि हम एक ऐसा वृत्त खींचे कि त्रिभुज के तीनों शीर्ष वृत्त की परिधि पर आए तो उस वृत्त का जो केंद्र होगा वही हमारा क्या कहलाएगा, परिकेंद्र या परिगत वृत्त का केंद्र कहलाएगा। ठीक है, परिकेंद्र को आप शॉर्ट में यूं रख सकते हो, परिकेंद्र मतलब परिगत वृत्त का केंद्र। तो जो परिगत वृत्त का केंद्र है उसे ही हम क्या बोलते हैं, शॉर्ट में परिकेंद्र बोलते हैं। कैसे खींचोगे परिकेंद्र खींचने के लिए आपको जो भुजाएं हैं त्रिभुज की, उन भुजाओं का आपको लंब समद्विभाजक खींचना पड़ेगा। तीनों भुजाओं का खींचोगे तो भी वो एक बिंदु पे मिलेंगे, तीनों का नहीं तो आप किन्हीं भी दो भुजाओं के लंब समद्विभाजक जब आप खींचोगे तो वो दोनों एक ही बिंदु पर मिलेंगे और उसे ही हम क्या बोलेंगे, लंब समद्विभाजक जो खींचेंगे उनका जो संगमन बिंदु या मिलान बिंदु होगा वही हमारा क्या कहलाएगा, परिकेंद्र। और यदि आप इस परिकेंद्र को केंद्र मानकर किसी भी शीर्ष तक प्रकार खोलकर या रेडियस मानकर आप जो वृत्त खींचोगे तो बिल्कुल वो इस तरह से तीनों के अंदर ही मिलेगा। ये कच्चा चित्र है इसलिए इसमें थोड़ा सा आपको वृत्त टेढ़ा लग रहा होगा, लेकिन जब आप इसको प्रकार पेंसिल की सहायता से बनाएंगे तो यहाँ से जब आप खोलोगे तो ये बिल्कुल इस तरह से बिल्कुल आपको दिखेगा। ठीक है, तो ये हो गया हमारा परिकेंद्र, ये हो गया दूसरे तरीके का केंद्र। अब लेते हैं तीसरा। तीसरा है हमारा बहिष्केंद्र। तीसरा है बहिष्केंद्र। बहिष्केंद्र को बोलते हैं Excentre. ठीक है, अब देखिए सेंटर का मतलब तो केंद्र है, एक्स का मतलब क्या हो गया, एक्स का मतलब हो गया बाहर। यहाँ पर देखिए चाहे परिकेंद्र हो चाहे अन्तःकेंद्र हो, दोनों ही जो है केंद्र वो त्रिभुज के अंदर ही थे, तो एक तरह से ये हमारे वास्तविक जो केंद्र है वो होते हैं। लेकिन Excentre जो होता है, बहिष्केंद्र जो होता है वो बहिष होता है। बहिष का मतलब बाहर होता है, यानी वो इस त्रिभुज के कहाँ होगा, बाहर होगा। तो बहिष्केंद्र आपको ध्यान रखना, ये थोड़ा सा अलग है, थोड़ा कठिन भी है। बहिष्केंद्र कहाँ होगा, त्रिभुज के बाहर होगा। ठीक है, अब बहिष्केंद्र भी एक त्रिभुज में तीन बहिष्केंद्र होते हैं, ये आपको बात ध्यान रखनी है। एक त्रिभुज में कितने बहिष्केंद्र होते हैं, तीन बहिष्केंद्र होते हैं। क्या होते हैं बहिष्केंद्र, देखो ध्यान से देखना, बहिष्केंद्र वैसे तो कठिन है लेकिन अगर ध्यान से देखें तो ऊपर वाले से simple है बहिष्केंद्र। क्या होता है बहिष्केंद्र, देखते हैं। मैंने बनाया एक त्रिभुज, ठीक है, ये मैंने एक त्रिभुज बनाया। बहिष्केंद्र होता है त्रिभुज की दो भुजाओं को आप आगे बढ़ाओ, जैसे सपोज एक भुजा ये रही, इस भुजा को मैंने आगे बढ़ाया, ठीक है, इस भुजा को भी मैंने आगे बढ़ाया। त्रिभुज की दो भुजाओं को आगे बढ़ा दिया तो दो भुजाएं तो ये और एक भुजा ये, तो ऐसा वृत्त जो इस भुजा को, इस भुजा को और इस भुजा को स्पर्श करता हुआ बने, ऐसा वृत्त बने, उसका जो केंद्र होगा वो हमारा क्या कहलाएगा, बहिष्केंद्र कहलाएगा। ठीक है, अब देखिए त्रिभुज तो हमारा ये था, अगर मैं इसको ए बी सी मानूं, ए बी सी, अगर मैं इसको ए बी सी मानूं तो इस ए बी सी को मानते हुए ये जो केंद्र है ये हमारे त्रिभुज से बाहर है, इसलिए ये बहिष्केंद्र कहलाता है। तो बहिष्केंद्र क्या होता है, किसी त्रिभुज की दो भुजाओं को बढ़ाने पर तीसरी भुजा और दोनों बढ़ी हुई भुजाओं को स्पर्श करता हुआ जो वृत्त है उसका जो केंद्र होता है वो हमारा क्या कहलाता है, बहिष्केंद्र कहलाता है। ठीक है, अब ये मैंने बहिष्केंद्र बना दिया। अब आप ध्यान से देखो, यदि मैं दो भुजाएं ये ले लेता, एक भुजा तो ये ले लेता और एक भुजा मैं ये ले लेता और एक भुजा ये हो जाती, तो इन एक भुजा ये और ये दोनों बढ़ी हुई भुजा, इसको मानते हुए अगर मैं एक वृत्त खींचता तो एक वृत्त इस तरह से भी बन सकता है। ठीक है, और यदि मैं इस भुजा को यहाँ बढ़ाता और इस भुजा को यहाँ बढ़ाता और यहाँ पर इस भुजा से स्पर्श करता हुआ अगर मैं इस तरह से खींचता तो एक वृत्त में इस तरह से भी खींच सकता हूँ। ठीक है, बात समझने की कोशिश करो। यहाँ पर क्या होगा कि दो भुजाओं को तो आपको आगे बढ़ाना है, तीसरी भुजा को साथ लेते हुए बढ़ी हुई भुजाओं को स्पर्श करते हुए एक वृत्त खींचना है और उसका जो केंद्र होगा वो बहिष्केंद्र होगा। तो ऐसा यहाँ पर भी हो सकता है, यहाँ पर भी हो सकता है, यहाँ पर भी हो सकता है। एक त्रिभुज में तीन बार तीन जगह ऐसा हो सकता है, ये भी बाहर है, ये भी बाहर है, ये भी बाहर है, तो ये तीनों ही क्या है, बहिष्केंद्र है।
ये तीनों ही क्या है, बहिष्केंद्र। लेकिन ये जो शीर्ष ए है, शीर्ष ए ए के सापेक्ष अगर अपन बहिष्केंद्र देखें तो ये शीर्ष ए के सापेक्ष बहिष्केंद्र है, तो इसको हम आई वन से लिख देते हैं। इसी तरह से शीर्ष बी के सापेक्ष देखें तो बी के सापेक्ष ये बहिष्केंद्र है, तो इसे हम आई टू मान लेते हैं। और शीर्ष सी के सापेक्ष देखें तो इसको हम क्या मान लेते हैं यहाँ पे आई थ्री। यानी किसी भी त्रिभुज में बहिष्केंद्र क्या होते हैं, तीन होते हैं, आई वन, आई टू और आई थ्री। यहाँ पे तीन बहिष्केंद्र होंगे एक ही त्रिभुज में। बहिष्केंद्र केंद्र क्या होता है, किन्हीं भी दो भुजाओं का आगे बढ़ाओ तो बढ़ी हुई भुजा और जो तीसरी भुजा है वो, इन तीनों को स्पर्श करते हुए वृत्त का जो केंद्र होगा वही हमारा क्या कहलाएगा, बहिष्केंद्र। तो ये है बहिष्केंद्र। बहुत simple है, बस थोड़ा सा कंफ्यूजिंग है, तो आपको एक दो बार इस वीडियो को देखोगे तो आपको बिल्कुल आराम से आ जाएगा। फिर आने वाले वीडियोज़ में हम इन एक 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 को देख के एक एक का सूत्र पढ़ेंगे तो ये और ज़्यादा क्लियर आपके हो जाएगा। फिर चलते हैं नेक्स्ट, चौथा नेक्स्ट है हमारा लंब केंद्र। क्या है, लंब केंद्र। इंग्लिश में इसे बोलते हैं orthocentre. क्या बोलते हैं, orthocentre. ठीक है, लंब केंद्र या orthocentre. orthocentre क्या होता है, देखिए ऑर्थो का यहाँ पे मतलब है लंब और सेंटर का मतलब ये केंद्र है ही। यहाँ पर भी एक त्रिभुज होगा, ये त्रिभुज हमने लिया, ठीक है, ए बी सी। बहिष्केंद्र बाहर था इसलिए बहिष्केंद्र, अंत केंद्र, परिगत केंद्र भी वृत्त का केंद्र था, लेकिन यहाँ पर ये लंब केंद्र है तो लंब केंद्र क्या होगा, लंब का केंद्र होगा। त्रिभुज का कोई भी एक शीर्ष लिया हमने, ये शीर्ष लिया, इससे हमने सामने वाले भुजा पर क्या डाला, लंब डाला, ये लंब डाल दिया। लंब होता है नब्बे डिग्री के पर बनाते हुए खींची गई रेखा, ये हमने इससे इस पर लंब डाला और इसी प्रकार से एक और बिंदु से सामने की भुजा पर हमने लंब डाला। तो इन जो ल-, जो लंब डालते हैं उनका जो बिंदु आता है वो होता है हमारा लंब केंद्र। वो क्या होता है हमारा लंब केंद्र। और तीसरे से अगर आप लंब डालोगे तो वो भी उसी बिंदु से होकर गुजरेगा, तीनों एक ही बिंदु से होकर गुजरेंगे, तो ये हमारा कहलाता है लंब केंद्र, या इंग्लिश में इसे हम बोलते हैं orthocentre. तो orthocentre की परिभाषा तो बिल्कुल simple सी है, शीर्ष से सामने की भुजा पर, शीर्ष से सामने की भुजा पर डाले गए लंबों का मिलान बिंदु, शीर्ष की भुजा से सामने की भुजा पर डाले गए लंबों का मिलान बिंदु वो क्या कहलाता है आपका, लंब केंद्र कहलाता है। बस ये तो बिल्कुल simple है। अब देखो लंब केंद्र होता है वो भी त्रिभुज के अंदर ही स्थित होता है। जो परिकेंद्र हमने पढ़ा था वो भी त्रिभुज के अंदर ही था। सबसे पहले जो antah kendra हमने पढ़ा था, antah kendra भी त्रिभुज के अंदर ही था, लेकिन सिर्फ बहिष्केंद्र जो होता है वो ही क्या होता है, त्रिभुज के बाहर होता है। और तीन होते हैं, बाकी सब एक एक होते हैं, त्रिभुज के अंदर ही होते हैं। ठीक है, लंब केंद्र में आप एक बात और ध्यान रखना, लंब केंद्र जो है उसकी स्थिति त्रिभुज की स्थिति पर निर्भर करेगी। जैसे सपोज मैंने एक त्रिभुज ऐसा लिया, क्या लिया, ऐसा लिया, ये जो त्रिभुज है ये खुद एक समकोण त्रिभुज है, तो इस समकोण त्रिभुज में क्या होगा, समकोण त्रिभुज में जब मैं इस शीर्ष से इस भुजा पर लंब डालूंगा तो वो ये रेखा आएगी, इससे जब मैं यहाँ डालूंगा तो वो ये रेखा आएगी, इससे जब डालूंगा तो ये रेखा आएगी। तो तीनों का जो मिलान है वो यहाँ आएगा, तीनों का जो मिलान बिंदु क्या आएगा, यहाँ आएगा। तो इसका जो लंब केंद्र होगा वो यही बिंदु होगा। त्रिभुज का जो ये बिंदु, सपोज मैंने ए बी सी नाम लिया तो ये बी है, ये बी ही इसका क्या होगा, लंब केंद्र होगा। तो यहाँ पर त्रिभुज समकोण त्रिभुज है तो इसका लंब केंद्र बिल्कुल ये बी बिंदु ही होगा। इसी प्रकार यदि त्रिभुज ऐसा होता, अधिक कोण त्रिभुज, अगर त्रिभुज कैसा होता, अधिक कोण त्रिभुज, तो इस भुजा से, इस बिंदु से सामने की भुजा पर जो डाला गया लंब होता वो यहाँ आता, ये, ठीक है। इस भुजा से सामने की भुजा पर जो डाला गया लंब है वो यहाँ आता, ठीक है। और इस भुजा से इस भुजा पर डाला गया लंब, तो इस भुजा को जब हम आगे बढ़ाएंगे तो यहाँ पर डाला गया लंब ये यहाँ आता, ठीक है। अब वैसे दिखने में तो ये कहीं नहीं मिल रहे, लेकिन आप ध्यान से देखो, इसको आप यहाँ बढ़ाओ, इसको आप यहाँ बढ़ाओ और इसको आप यहाँ बढ़ाओ, तो ये तीनों यहाँ पीछे कहीं जाके मिलेंगे यहाँ पे, तो इनका लंब केंद्र जो होगा वो यहाँ होगा बाहर, ठीक है। अब त्रिभुज तो यहाँ रह गया, ठीक है, लेकिन जो लंब केंद्र है वो कहाँ बन गया, बाहर। तो लंब केंद्र जो होता है वो त्रिभुज की स्थिति पर, त्रिभुज की आकृति पर निर्भर करता है कि उसके लंब केंद्र की स्थिति क्या होगी, अंदर होगा या बाहर होगा। यदि आप simple न्यून कोण त्रिभुज लो तो न्यून कोण त्रिभुज में जो लंब है वो तीनों कहाँ आएंगे, अंदर ही आएंगे, तो उसकी जो स्थिति है वो कहाँ होगी, अंदर होगी। अगर न्यून कोण त्रिभुज है तो स्थिति अंदर होगी, अगर समकोण त्रिभुज है तो स्थिति उसके जो बी बिंदु है वहाँ पर होगी, और अगर वो अधिक कोण त्रिभुज है तो लंब केंद्र की स्थिति उससे बाहर होगी। तो लंब केंद्र अंदर होता है या बाहर, ये उसके डिपेंड करता है कि उसके आकार कैसा है त्रिभुज का। इसके अलावा बहिष्केंद्र तीनों बाहर होते हैं, परिगत केंद्र अंदर होगा और antah kendra भी क्या होगा, अंदर होगा। अब यहाँ पर देखो antah kendra में भी ये बात होती है, अगर त्रिभुज की स्थिति कुछ अलग है, अधिक कोण त्रिभुज है तो ये भी बाहर हो सकता है, एक चांस है, बाकी बहुत कम चांस में ये अंदर होता है, बाहर होता है, ठीक है। तो ये थे चारों प्रकार के केंद्र। थोड़ा सा वीडियो लंबा हो गया क्योंकि चार केंद्र थे, चारों को मैंने बारीकी से समझाया, आपने समझा, और उम्मीद करता हूँ कि जो भी मैंने समझाने का प्रयास किया आपको जरूर समझ में आया होगा। वीडियो में कहीं पर भी कन्फ्यूजन हो तो कमेंट बॉक्स में जरूर पूछें। वीडियो अच्छा लगे, काम का हो तो इसे शेयर कीजिए अपने सभी दोस्तों को। आने वाली वीडियोज़ में हम इसके बारे में और भी ज़्यादा डिटेल से जानेंगे। तो चैनल को लाइक करने के लिए आप सभी का धन्यवाद। Subscribe कर लीजिए अगर आप चैनल पर नए हो तो। वीडियो अच्छा लगे तो सभी दोस्तों को शेयर कर लीजिए। आप इसके अलावा किसी भी टॉपिक पर अगर वीडियो चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए। मिलते हैं बहुत जल्द अगले वीडियो में, तब तक के लिए आप सभी का धन्यवाद।